हलो फ्रेंड साहे मपरती, वेलकम बेक टू आर चैनल प्लांट से स्पेस आज हम आप से ऐसे प्लांट के बारे में बात करेंगे जो हर साल हमारे गार्डन में अपने आप ग्रो हो जाता है और ये एक फ्लावरिंग प्लांट है तो कैसे इसके सीट्स हमें मिले कैसे और क्यों ये अपने आप हमारे गार्डन में ग्रो हो जाता है यही बातें आज आप से शेयर करेंगे बहुत ही खुबसूरत फ्लावर है सबसे पहले ये एक जेट्रोफा का प्लांट है जिसको हमने 12 इंचिस के पॉट में लगाया हुआ था और ये अच्छी ग्रोथ कर रहा था लेकिन जब इसमें ये सेकंड प्लांट अपने आप ग्रो हो गया उसकी बजह से हमारा ये जो जेट्रोफा प्लांट है ये ग्रोथ नहीं कर पा रहा है क्योंकि सारी जगह है मिट्टी में हमारे सेकंड प्लांट ने ले ली है लेकिन फिर भी जेट्रोफा के कुछ फ्लावर्स हमें मिल जाते हैं और इस तरह के पिंक कलर के छोटे-छोटे फ्लावर्स आते हैं इस पर तो इसके बारे में हमने अल्रेडी वीडियो शेयर की हुई आप डिस्रिप्शन बॉक्स में जरूर चेक कीजे वीडियो जेट्रोफा की केर कैसे की जाती है फिलाल ये जो सेकंड प्लांट है ये देखे कितना अच्छा इसने ग्रोथ कर ली है जो इसका स्टेम है वो बिल्कुल जेट्रोफा जैसा हो चुका है उतना ही मोटा ही हो चुका है तो आप समझी सकते हैं कि सारी मिट्टी की जगे इसी नहीं घेर ली है इसी दिए जेट्रोफा ग्रोथ नहीं कर पा रहा है और जेट्रोफा प्लांट को कम पानी चाहिए और हमारे सेकंड प्लांट को जादा पानी चाहिए तो कभी भी ऐसा प्लांट आप ग्रो ना करें एक साथ जिसको एक को तो जादा पानी चाहिए और एक को कम पानी चाहिए तो उसमें क्या होता है एक फ्लांट खराब होता ही है तो ये जो हमारा सेकंड फ्लांट है जो हर साल हमारे गार्डन में ग्रो होता है और कुपसूरत फ्लावर्स देता है इसका नाम है सेलोशिया इसको वीट सेलोशिया भी कहते हैं, सिल्वर कॉक्सकॉम भी कहते हैं कड़ होती है नेट पर जरुर्ट सर्च कीजिएगा तो हम आपस में चार में कहा हैं धिरा कि वान स्लेबित पर इस नाम से परहरे आपको लिए लेत आपको सूआ के आरे लेकिन यसके नाम मिल जाएगी उनका साइज छोटा होता जाता है और बारीक होती जाती है तो यह पहचान है जो कॉक्सकॉम्ब होता है बिलकुल उसी फैमली का यह प्लांट है वैसे ही इसमें सीट बनते हैं बस फ्लावर्स थोड़े से डिफरेंट होते हैं उसमें उपर जाकर एक कल्की जैसा बन जाता है लेकिन इसमें इस तरह के छोड़े छोड़े फ्लावर्स होते हैं अगर आपके गार्डन में मदुमक्या नहीं आती हैं पॉलिनेटर्स नहीं आते हैं जो कि आपके सबजियों के और फलों के पौदों में परागन कर सकें तो आपको यह प्लांट जरूर ग्रो करना चाहिए क्योंकि इस प्लांट के जो प्लावर्स होते हैं इसमें धेर सारी तो हनी बीज आती हैं यारी मदुमक्या आती हैं और तरह तरह के भवरे तरह तरह की प्लावर्स आती हैं जो आपके सबजियों और फलों के पौदों में कापी हेल्प कर सकती हैं पॉलिनेशन के लिए तो अगर आप कोई भी सबजी या फल ग्रो करते हैं उसके पास में अगर आप ये पौधा ग्रो करते हैं तो बहुत सारे पॉलिनेटर्स आपके गार्डन में आएंगे क्योंकि इसमें जो हैं छोटे-छोटे ये फ्लावर्स होते हैं ये जो आपको पूरा एक फूल दिख रहा है जब हमने इसके seeds collect किये थे काफी टाइम से ये हमारे पास है अब ये हमारे पास आया कहां से एक बार एक plant competition हुआ था जिसमें हमें कुछ seeds और कुछ plants gift आये थे जिस पर एक वीडियो भी हमने share किया था तो उसी में कुछ vegetable seeds थे कुछ ये plowering seeds थे और कुछ नए पौधे थे न नहीं लिया इतने जादा पौधे अपने आप कहीं भी किसी भी pot में grow हो जाते थे पौली बैग में grow हो जाते थे छोटा पौली बैग रहता है तो plant छोटा रहता है और कम flowers आते हैं अब इसको 12 इंचिस का pot मिल गया तो इसने पूरी तर ऐसे growth कर ली और आप देख सकते है कित fertilizer की कोई requirement नहीं होती है खास अगर आप देना चाहें जैसे जेट्रोफा में हम कभी कभी fertilizer दे देते थे तो उसी से ही ये growth करता गया बाकी इसको fertilizer ना भी दें तो भी ये बहुत अच्छी growth कर जाता है एक तरह से grass यानी घास की तरह ही growth कर जाता है ये और sunlight आप इसको तीन गं चेक कर सकते हैं गर्मियों में और बारिश के सीजन में ऐसे ही इनके सीट्स बिखेर दीजिए तो grow हो जाते हैं तेंक यू